मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी नाश्ते की रेसिपी जो परफेक्ट है, जैसे अभी समर वेकेशन आ रहा है या आपके यहाँ कोई गेस्ट आ रहे हैं या आपको कुछ चेंज करके बनाना है, होली आ रही है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। ये परफेक्ट रेसिपी है, कम से कम 7 दिन तक आप इसे स्टोर कर सकते हैं। बिल्कुल देसी स्टाइल में है, बेसिक स्टाइल में है, तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अभी चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ लिया है 2 कटोरी आटा, आप चाहें तो आधा मैदा और आधा आटा लें। 1 टीस्पून लिया है ajwain, इसे थोड़ा क्रस्ट करके हाथ से ऐसे डाल दिया, थोड़ा नमक डाल दिया है और 1 चम्मच डाल दी है kasori methi, ड्राई kasori methi है। और यहाँ पे 2 से 3 चम्मच डालना है तेल। यहाँ मैंने रिफाइंड का यूज़ किया है या मूंगफली का तेल, सरसों का तेल नहीं लेंगे। अभी यहाँ पे इस तेल को अच्छे से आटे में मिक्स कर देना है ताकि इसमें एक बाइंडिंग प्रॉपर्टी आ जाए। इससे क्या होगा कि जो आपकी कचौड़ियाँ होंगी ना वो बहुत ही खस्ता बनेंगी। अभी यहाँ पे थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालना है और जितनी ज़रूरत हो उतना ही डालें और एक थोड़ा सा हार्ड आटा सानें, ज़्यादा सॉफ्ट ना सानें, जैसे रोटियों के सानते हैं ना वैसे नहीं सानना है। अभी यहाँ पे ये देखिए आटा गुथ गया है, इसे 15 मिनट के लिए कम से कम हमें रेस्ट देना है। रेस्ट देने तक मीन वाइल हम बना लेंगे अपनी Stuffing. यहाँ पे लिया है 1.5 कटोरी मूंग की दाल, इसको रात भर सोक करके रख दिया है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो 3-4 घंटे पहले भी इसे भिगा के रख दें, लेकिन गुनगुने पानी में। अभी यहाँ पे 2 चम्मच तेल में थोड़ा सा हींग, 2 हरी मिर्च और 1 इंच के लगभग अदरक को छोटा काट के डाल दिया है और मूंग दाल जो भीगी थी ना वो भी इसमें अभी ट्रांसफ़र कर दिया है। इसे हमें थोड़ा फ्राई करना है मीडियम से हाई फ्लेम पे ताकि ये थोड़ा ड्राई हो जाए। यहाँ पे डालना है अब 1.5 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आप चाहें तो आधा चम्मच अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और नमक स्वाद अनुसार। अच्छा, अगर आपको थोड़ा और चटपटा चाहिए तो मैंने यहाँ सिर्फ हरी मिर्च का यूज़ किया, आप चाहें तो आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें और थोड़ा सा एक मुट्ठी भरकर हरी धनिया। इन सबको हमें अच्छे से ड्राई होने तक कम से कम 10 मिनट के लिए इसको फ्राई करना है मीडियम से हाई फ्लेम पे। अभी ये जब ड्राई हो गया है तो इसे हमें ठंडा करके एक इसका पाउडर बना लेना है, पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। अभी यहाँ पे देखिए आटा भी अच्छे से गुथ गया है, इसे हम इस तरीके से लंबा कर लेंगे और फिर डिवाइड कर देंगे हमें जितनी बड़ी कचौड़ियाँ चाहिए। आप चाहें तो बड़ी कचौड़ी भी बना सकते हैं, आप चाहें तो थोड़ी छोटी भी बना सकते हैं जैसे मार्केट में आती है। बस अब यहाँ पे मूंग दाल का हमने एक ड्राई पाउडर बना लिया है, ये देखिए इस तरीके से। अभी आप यहाँ पे नमक चेक करके और भी इसमें एडजस्ट कर सकते हैं, इसी समय मिला लें। और आटे की लोइयों को इस तरीके से आप फैला दें हाथ से ही और बस जितनी Stuffing की ज़रूरत है इसको अच्छे से भर लें। जब आप आटे को डिवाइड करें ना तो ध्यान दें कि जो आटे की लोइयां हैं वो सूखे ना, इसके लिए आप थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लें किसी ब्रश की मदद से, ताकि जो आटे हैं ना वो सूखे नहीं, जिसकी वजह से जो मूंग दाल का Stuffing है वो बाहर ना आए। अभी ये देखिए इस तरीके से हम हाथ से थोड़ा सा फैला देंगे और सेम इसी तरीके से हम सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। शेप आपके ऊपर है, आप चाहें तो इसे छोटी भी बना सकते हैं, आप चाहें तो इसे बड़ी भी बना सकते हैं। और ये देखिए बस यहाँ पे थोड़ी कचौड़ियाँ बन के तैयार हैं, थोड़ी रखी हैं, जब तक कि हम फ्राई करेंगे बाकी हम बना लेंगे। तो बस चलिए अब कचौड़ी को चलते हैं फ्राई करने के लिए। यहाँ पे लिया है तेल। जब इसमें थोड़े बबल्स आएंगे ना तभी हम medium flame पे इसे फ्राई करना शुरू कर देंगे। अभी यहाँ पे मैंने सारी कचौड़ियों को एक साथ दो से तीन शिफ्ट में करके यहाँ पे फ्राई कर लिया है। medium flame पे फ्राई करेंगे ताकि जो कचौड़ियाँ हैं ना वो इवनली फ्राई हों, अंदर से और बाहर से अच्छे से पक जाएं और इसमें बबल्स ना आए, बिल्कुल बाज़ार जैसी लगेगी। फ्लेम ज़्यादा गर्म हो जाएगा तो ऊपर से छोटे छोटे बबल्स आना शुरू हो जाएंगे, तो ये चीज़ अवॉइड करने के लिए आप medium flame पे ही इसे फ्राई करें। ये देखिए, इसे अभी मैंने एक छलनी में निकाला है ताकि इसमें थोड़ी हवा लगे और इसका जो खस्तापन है ना वो अच्छे से इसमें बना रहे। तो ये देखिए हमारी कचौड़ियाँ बनके तैयार हैं। इसको थोड़ा देसी टच देने के लिए मैंने आलू को, आलू मटर की सूखी सब्ज़ी के साथ, थोड़ी घर की बनी इमली की चटनी, थोड़ी सी हरी चटनी के साथ और एक हरी मिर्च के साथ इसे गर्मा गर्म सर्व कर दिया है। तो आप ट्राई करें, आप इसके अपने पसंद की सब्ज़ी के साथ सर्व करें या चटनी के साथ सर्व करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट।